एक प्यारे गाँव में एक कलावत्सल मूर्तिकार रहता था, जो अपनी सुंदर मूर्तियों से नहीं ही केवल आत्मसात करता था, बल्कि इस कला से एक अच्छे जीवन की भी कमाई करता था। कुछ समय बाद उसे एक सुंदर सा बेटा हुआ, जिसने बचपन में ही मूर्तियाँ बनाना शुरू कर दिया। उसकी कला भी उतनी ही प्रशंसाओं का केंद्र बन गई थी। पिता अपने बेटे की सफलता से हैरान थे, लेकिन उन्हें हमेशा अपने बेटे की मूर्तियों में कुछ ना कुछ कमी दिखाई देती थी और वे बेटे को हमेशा इसके बारे में बताते थे। तुमने अच्छा किया है, लेकिन अगली बार इस कमी को दूर करने की कोशिश करो, वह कहते थे। बेटा ने अपने पिता की सलाह को गहराई से सुना और हर बार अपनी मूर्तियों में सुधार करता रहा। नतीजतन उसकी मूर्तियाँ उसके पिता की मूर्तियों को पीछे छोड़ गईं और एक समय ऐसा भी आया जब लोग बेटे की मूर्तियों को पिता की मूर्तियों के मुकाबले उच्च मूल्य पर खरीदने लगे। पिता ने अपने बेटे की सफलता के बावजूद उसकी मूर्तियों में कमियाँ निकालना बंद नहीं किया। वह बिना किसी सोच विचार के अपने पिता की सभी गलतियों को स्वीकार कर लेता था। पिता के सुझावों के अनुसार अपनी मूर्तियों में सुधार करता रहा। एक दिन जब पिता ने फिर से उसकी बनाई मूर्तियों में कमियाँ निकालने का प्रयास किया तो बेटे का धैर्य टूटा और उसने कहा, पिताजी, अगर आप इतने उत्कृष्ट मूर्तिकार होते तो आपकी मूर्तियाँ मेरी मूर्तियों से कम कीमत पर नहीं बिकती। मुझे नहीं लगता कि मुझे अब आपकी सलाह की आवश्यकता है। मेरी मूर्तियाँ पूरी हैं। बाप ने इसे सुनकर अपने बेटे को सलाह देना बंद कर दिया। कुछ महीने बीत गए, बेटा खुश था, लेकिन फिर उसे एहसास हुआ कि उसकी मूर्तियों की अब उतनी तारीफ नहीं की जाती जितनी पहले की जाती थी, और अब उसकी मूर्तियों की कीमतें भी बढ़ना बंद हो गई हैं। पहले तो उसे कुछ समझ नहीं आया, लेकिन फिर वह अपने पिता के पास गया और उनसे मदद करने को कहा। पिता ने बड़े शांति से बेटे की बात सुनी, जैसे उन्हें पहले से ही पता था कि ऐसा दिन आएगा। बाप का चेहरा पढ़ बेटे ने भी यह महसूस किया और पूछा, क्या आप पहले से जानते थे कि ऐसा कुछ होने वाला था? पिता ने उत्तर दिया, हाँ, मैं भी कभी इन परिस्थितियों से गुजर चुका हूँ। बेटे ने कहा, फिर आपको मुझे ये तभी बता देना चाहिए था। पिता ने उत्तर दिया, शायद तब तुम मेरी बात नहीं समझ पाते। मैं ये भली भांति जानता हूँ और मानता भी हूँ कि मैं मूर्ति बनाने की कला में तुमसे ज्यादा बेहतर नहीं हूँ। ऐसा भी हो सकता है कि मूर्तियों के बारे में मेरी सलाह गलत हो, और ऐसा नहीं है कि, कि सिर्फ मेरी सलाह से तुम्हारी मूर्तियाँ बेहतर हो गईं, लेकिन जब मैंने तुम्हें तुम्हारी बनाई मूर्तियों में खामियां दिखाई, तो तुमने जो बनाया था उससे तुम संतुष्ट नहीं थे। फिर तुम्ही ने खुद को बेहतर बनाने की कोशिश की और उस प्रयास ने तुम्हारी मूर्तियों को बेहतर बनाया और परिणामस्वरूप तुम सफल हुए। लेकिन ये भी उतना ही सच है कि जिस दिन से तुम्हें लगा कि अब तुम्हारे काम में सुधार की कोई गुंजाइश नहीं है, तुम्हारा विकास रुक गया। लोग हमेशा तुमसे अधिक की उम्मीद करते हैं और इसलिए अब तुम्हें न तो अपने काम के लिए ज्यादा सराहना मिलती है और न ही इसके लिए ज्यादा पैसा मिलते हैं। बेटा कुछ देर चुप रहा, फिर उसने पूछा, तो अब मैं क्या करूं? बेटे के सवाल के जवाब में पिता ने एक छोटा लेकिन अमूल्य जवाब दिया, असंतुष्ट होना सीखो, विश्वास करो कि सुधार और बेहतर बनने के लिए हमेशा जगह है। यह एक बात तुम्हें भविष्य में निरंतर प्रगति करने के लिए हमेशा प्रेरित करेगी और हमेशा सुधार करती रहेगी, तुम्हें पहले से ज्यादा बेहतर बनाती रहेगी।